Hello friends, competitors academy channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे जो कि geotechnical engineers के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जिन भी geotechnical engineers ने geotechnical investigation किया है या वो करने वाले हैं या उनके सामने अपॉर्चुनिटी है कि उन्हें एक पूरी कंप्लीट geotechnical investigation रिपोर्ट को प्रिपेयर करना है, उनके सामने एक बहुत बड़ी चुनौती होती है कि कितनी Depth तक जाकर के बोर बोरिंग करानी चाहिए ताकि एक प्रॉपर geotechnical investigation के अकॉर्डिंग प्रॉपर सॉइल की सैम्पलिंग हो सके, proper standard penetration test conduct कराया जा सके, प्रॉपरली जब सैंपल कलेक्ट होगा तो उसका प्रॉपर लेबोरेटरी investigation होगा और उसके रिजल्ट के बेसिस पे एक, एक सही Depth पर फाउंडेशन की रिकमेंडेशन दी जा सकेगी। तो दोस्तों, इस वीडियो का पर्पज़ यही है कि आपको पता चले किस Depth तक बोरिंग करानी चाहिए ताकि एक प्रॉपर geotechnical investigation का प्रोसेस हो सके और उससे एक बेटर, एक इकोनॉमिक फाउंडेशन की रिकमेंडेशन दी जा सके। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ, मेरा नाम चेतन खंडेलवाल है। मैंने एमटेक किया हुआ है दिल्ली कॉलेज ऑफ engineering से। करंटली मैं जियोटेक्निकल एक्सपर्ट की प्रोफाइल पे एक कंसल्टेंट कंपनी है उसमें जॉब कर रहा हूँ और मैं अपने बारे में काफ़ी डिटेल में पास्ट में भी बता चुका हूँ, जिससे आप वेरियस वीडियोस के थ्रू देख सकते हो। और मैंने काफ़ी कुछ geotechnical engineering के ऊपर अपनी नॉलेज शेयर की है। तो दोस्तों, वो मैं बताता हूँ आपको कि पास्ट में हमने कई सारी इम्पोर्टेंट वीडियोस बनाई। वो उन इम्पोर्टेंट वीडियोस में जैसे मैंने important I S I R C codes जो होते हैं, जो कि एक अच्छे सिविल engineer को पता होने चाहिए, जो कि specially highways, metros, tunnels, tunnel engineering, इन क्षेत्रों में काम करना चाहते हैं, उनके ऊपर मैंने वीडियोस बनाई। डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट कैसे बनती है, उसका क्या प्रोसीजर होता है, एक पूरी कंसल्टेंट कंपनी की कितनी सारी विंग्स होती हैं जो कि एक अच्छी डीपीआर की प्रिपरेशन करने में काम करती है और एक अच्छी इफ़ेक्टिव इकोनॉमिक डीपीआर प्रिपेयर करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, जैसे एनएचएआई होगी या फिर किसी स्टेट गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन होगी, जैसे कि M P P W D होगी, तो उनको जो है एक अच्छी डी पी आर प्रोवाइड करती है। उस डी पी आर से दोस्तों एक सही कॉस्ट निकल के आती है एक प्रोजेक्ट की, और उस प्रोजेक्ट से आपको काफ़ी कुछ सीखने को, मतलब आप, आप काफ़ी अच्छा एनालिसिस कर सकते हो, उसके बारे में मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। इसके अलावा भी मैंने कई सारी टनल engineering पे और Geotechnical Engineering पे काफ़ी वीडियोस बनाई, और सबसे ज़्यादा जो प्रचलित वीडियोस हुई उसमें से स्काउर Depth की कैलकुलेशन कैसे की जाती है, ब्रिज के अबटमेंट और पायल लोकेशन है, वो काफ़ी पॉपुलर रही है। और इसके अलावा गाइड बैंक और लॉन्चिंग एप्रॉन की कैसे डिज़ाइन स्टेप्स होती है, उनकी कैसे कैलकुलेशन की जा सकती है, उसकी जो डिज़ाइन स्टेप्स हैं उनको बताया हुआ है मैंने। और दोस्तों आप देखो कुछ पॉपुलर वीडियोस रही हैं, top ten softwares for geotechnical engineers, आपको मिलेंगे नहीं इस तरीके की नॉलेज और इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों इस वीडियो सीरीज़ के साथ में जो Geotechnical engineers के लिए है, और specially not only geotechnical engineers but for highway and structural engineers also, और who are working in an consultant engineering organisation, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये पुरानी वीडियोस आप देख लेना, उससे उस उससे पहले अभी हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों और हमारा डिस्कशन जो है फर्दर एक्सपांड करते हैं। तो देखिए दोस्तों बात ये आती है कि किसी एक Investigation के प्रोसेस को कैसे किया जाता है, उसमें कितनी Depth का बोर बोर होल किया जाता है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों Depth ऑफ बोर होल जो होता है उसका डिसीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि Depth ऑफ बोर होल इसलिए ज़रूरी है। पहली बात तो इतनी ज़रूरत क्यों पड़ रही है ये समझने की ज़रूरत है, क्योंकि जब आप प्रॉपर इसकी सैम्पलिंग करोगे एक पर्टिकुलर Depth तक, ठीक है, बोरिंग करके, ठीक है, ओगर के थ्रू भी हो सकती है बोरिंग, और ओगर नहीं तो रोटरी के थ्रू होती है, ठीक है, या तो ओगर होता है या फिर या फिर रोटरी होती है, रोटरी ड्रिलिंग भी होती है, रोटरी ड्रिलिंग होती है, ठीक है। तो ये दो तरीके होते हैं ड्रिलिंग करने के। और इसमें क्या होता है, एक टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है बीच बीच में अलग अलग इंटरवल पे, जैसे डेढ़ मीटर, तीन मीटर, साढ़े चार मीटर, छः मीटर, इस तरह से हर डेढ़ मीटर के इंटरवल पे एक टेस्ट कंडक्ट कराया जाता है, जिसको कहते हैं S P T test. S P T का फुल फॉर्म होता है स्टैंडर्ड पेनेट्रेशन टेस्ट, ठीक है। मैं वापस से रिपीट कर देता हूँ, स्टैंडर्ड पेनेट्रेशन टेस्ट। इसके बारे में डिटेल में पढ़ें आप, आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। कोई सी भी स्टैंडर्ड सॉइल की जो बुक हो, ठीक है, सॉइल मैकेनिक्स की बुक हो या फिर Geotechnical Engineering पर जो भी अच्छी बीसी पुनिया या दूसरे ऑथर्स हैं, रंजन एंड गोपाल नाम से भी हैं, तो आप देख सकते हो उन बुक्स को। उसके बारे में भी मैंने पहले की कई वीडियोज़ हैं उनमें कवर किया हुआ है। तो दोस्तों अब जब ये प्रोसेस करना है तो कितनी Depth तक और कितने नंबर ऑफ बोरहोल करने होंगे, नंबर ऑफ बोरहोल, तो ये हमारे दो डिसीजन होते हैं, ठीक है, जब हम कोई प्रॉपरली Geotechnical Investigation कराने वाले हैं। तो देखिए चलो दोस्तों, इसको समझाने का मेरे पास जो सबसे बढ़िया तरीका है वो ये है कि मैं आपके सामने एक प्रॉपर एक स्कोप ऑफ वर्क लेकर के आऊँगा अभी, ताकि आपको समझ में आएगा कि कितने नंबर ऑफ बोरहोल करने चाहिए, कि कितनी Depth तक बोरिंग करनी चाहिए। तो ये डिपेंड करते, करता है टाइप ऑफ स्ट्रक्चर पे। टाइप ऑफ स्ट्रक्चर, किस टाइप का स्ट्रक्चर है, ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट है किस टाइप का स्ट्रक्चर है, उस पर डिपेंड करता है कि बोरिंग कितने Depth तक जा कर के होगी, ठीक है। अब देखो टाइप ऑफ स्ट्रक्चर, जब हम कोई एक हाईवे बनाते हैं, रोड बनाते हैं, और लेट सपोज ये हंड्रेड किलोमीटर का रोड है, तो यहाँ पे कई सारे तरीके के स्ट्रक्चर्स आने वाले हैं बीच बीच में, ठीक है। उन अलग अलग स्ट्रक्चर्स में वो डिफरेंट टाइप के स्ट्रक्चर्स कौन कौन से होंगे, तो देखो मेजर ब्रिज हो सकता है, मेजर ब्रिज हो सकता है, माइनर ब्रिज हो सकता है। माइनर ब्रिज को एम एन भी बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, एम जे भी बोलते हैं मेजर ब्रिज को, एम एन भी बोला माइनर ब्रिज को। इस तरह से जो है आर ओ बीज होते हैं, रेलवे ओवर ब्रिज होते हैं। रेलवे ओवर ब्रिज जो कि जहाँ रेलवे पास हो रही होती है वहाँ पे भी एक स्पेशल टाइप ऑफ ब्रिज बनाया जाता है, उसको रेलवे ओवर ब्रिज बोलते हैं। इसके अलावा दोस्तों वी यू पी होता है। वी यू पी का मतलब क्या होता है? वी यू पी का मतलब होता है व्हीकल अंडरपास। पी यू पी भी होता है, ठीक है। पी यू पी का मतलब क्या होता है? पेडेस्ट्रन अंडरपास, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एल वी यू पी भी हो जाता है। एल वी यू पी के अलावा अगर देखें दोस्तों, L V U P local type का व्हीकल अंडरपास होता है, ठीक है, या फिर इसको कैटल व्हीकल अंडरपास भी कहते हैं कई कई बारी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों और भी कई टाइप के स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे कि कलवर्ट्स होते हैं, कलवर्ट्स होते हैं, ठीक है, कलवर्ट्स, ठीक है, मतलब छोटे नाले जो होते हैं जिनकी length less than five metre six metre होती है, लेस देन सिक्स मीटर होती है। अब ये जो मैं बातें कह रहा हूँ लेस देन सिक्स मीटर होती है, उसको कलवर्ट कहते हैं। इसी तरह से मेजर ब्रिज वो होते हैं जिनकी लेंथ सिक्सटी मीटर अबाउ होती है, वो मेजर ब्रिज होते हैं। और जो zero six to sixty metre की रेंज में होते हैं, जहाँ पे से रिवर या कोई बड़ा नाला पास हो रहा होता है, उनको दोस्तों माइनर ब्रिज कहते हैं, ठीक है। Minor bridge six to sixty metre की रेंज में होते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ये डिफरेंट कैटेगराइजेशन आप I R C five से पढ़ सकते हो, ठीक है, इन सभी तरीके के ब्रिजेस के बारे में। लेकिन यहाँ पे हमारा मेन कंसर्न क्या है कि हमको ये पता करना है कि हमको कितने नंबर ऑफ बोरहोल करने हैं, और नंबर ऑफ बोरहोल के अलावा दोस्तों हमको Number of borehole के अलावा क्या है, कितनी Depth तक जाकर के हमको Depth ऑफ बोरहोल करना है, कितनी Depth तक जाके हमको बोर करना है, ठीक है। जब हम प्रॉपरली Geotechnical Investigation करेंगे, जियोटेक इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तो इन्वेस्टिगेशन के लिए हमको कितने नंबर ऑफ बोरहोल और कितनी Depth तक बोरहोल करने हैं। अब चलिए दोस्तों इसको समझने की कोशिश करते हैं अब हम। तो देखिए इसके लिए जो गाइडलाइंस दी गई है, तो मैं उन गाइडलाइंस पे पहले ले जाता हूँ आपको। वो गाइडलाइंस ये कहती है हमको कि भाई ये जो हमारे पास में मोर्थ नाम से एक important ministry of road and highway transportation highway जो है मिनिस्ट्री, उसका एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। इसका क्या नाम है, मोर्थ, ठीक है। तो मोर्थ के बारे में मैं कई कई बार बता चुका हूँ। मोर्थ आप पढ़ लीजिए, मोर्थ को डाउनलोड कर लीजिए। इसका 2013 का एडिशन है, जिसकी पीडीएफ जो है डायरेक्टली गूगल पे आपको मिल जाएगी, सर्च करोगे तो उसमें जाओगे तो दोस्तों वहाँ पे क्या है, कुछ क्लोजेस दे रखे हैं। देखो ये जैसे सेक्शन एक है 1100, उसमें पाइल फाउंडेशन की जहाँ पे बात हो रही है वहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि कितनी Depth तक बोरहोल करना है। तो जब पाइल फाउंडेशन की रिकमेंडेशन दी जाएगी तो उस केस में जो बोरिंग की जाएगी वो उसके तीन क्लोजेस दिए हुए हैं, तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं स्पेशली। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं कि 1.5 times estimated length of pile in soil, ठीक है। अगर सॉइल टाइप का strata चलता है तो 1.5 टाइम्स ऑफ लेंथ ऑफ पाइल जो है उसको जो है रिकमेंड किया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आप आराम यहाँ पे देख सकते हो। और ये क्लोज जो है 1102.1 है, ठीक है, 1102 Subsurface Investigation. तो जो Geotechnical Investigation है उसी को ये कहा जाता है Subsurface Investigation, ठीक है। जब आप इसको डिटेल में पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि कितनी Depth तक पाइल फाउंडेशन के केस में आपको जाना है, ठीक है, कितनी Depth ऑफ बोरहोल होगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है दोस्तों 1.5 टाइम्स की बात कही है और फिर एंड में कहा गया है या फिर 15 metre below the proposed founding level, ठीक है। तो अगर फाउंडेशन का लेवल दोस्तों अगर लेट सपोज कितना आ रहा है, अगर 30 मीटर Depth की आपने पाइल दी है तो 30 मीटर में 15 मीटर और ऐड कर दो, 15 मीटर और ऐड कर दोगे तो कितना आ जाएगा 45 मीटर Depth तक। तो आपको जो है अगर पाइल फाउंडेशन की रिकमेंडेशन देनी है तो उस केस में आपको 45 मीटर की Depth तक की पाइल जो होती है तो 45 मीटर की Depth तक का बोरहोल आपको कंडक्ट करवाना पड़ेगा। बोर, बोरिंग करवानी होगी, उसमें एसपीटी टेस्ट कंडक्ट कराना होगा और यूडीएस सैंपल भी कलेक्ट किया जाता है। यूडीएस का मतलब अनडिस्टर्ब्ड सैंपल होता है जिसको भी कलेक्ट करते हैं, और ऐसा करीब डेढ़ से तीन मीटर की डेढ़ तीन साढ़े चार, ठीक है, छः मीटर तक के इंटरवल तक, दस मीटर तक तो किया जाता है एटलीस्ट यूडीएस का सैंपल का कलेक्शन, ठीक है। बाकी आ, हर एक डेढ़ मीटर के इंटरवल पे दोस्तों एसपीटी टेस्ट भी कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है। अब देखो आ, अब यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट बोला गया है कि भाई और क्या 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 देखा जाता है यहाँ पे, तो सेकंड पॉइंट ये कहता है कि 15 times diameter of pile in ordinary oblique jointed rock but minimum 15 metre in such rock. तो मतलब 15 टाइम्स जो होता है, 15 टाइम्स जो होता है डायमीटर का, मान लो 1.5 मीटर की पाइल है तो इसका अगर आप 15 टाइम्स करोगे, ठीक है, तो आप ये देख सकते हो कि आपको करीब 24 मीटर Depth तक का तो बोर करवाना पड़ेगा, ठीक है। तो 24 मीटर Depth तक का जो है बोर करवाना पड़ेगा अगर ये 1.5 डायमीटर की पाइल है, 1.5 इंटू फिफ्टीन, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको देखना पड़ेगा कि कितने डायमीटर की पाइल है। थर्ड पॉइंट यहाँ पे बोला गया है कि four times diameter of pile in hard rock but minimum three metre in such rock, ठीक है, minimum three metre in such rock. जब हार्ड रॉक मिलती है तो कम से कम, जैसे मान लो आप Depth में जाते गए और फिर आपको दस मीटर के बाद में हार्ड रॉक मिलना शुरू हुई, तो आपको जो है अब सिर्फ तीन मीटर तक जाना है, ठीक है। यहाँ पे अगर हार्ड रॉक strata आ जाता है तो बस तीन मीटर तक investigation करना है नीचे, दस प्लस तीन टोटल तेरह मीटर। यहाँ तो सोइल रही और सोइल के बाद में क्या हुआ, हार्ड रॉक आने लगी, हार्ड रॉक तीन मीटर Depth तक आई तो तीन मीटर बाद जाके स्टॉप कर दो, यही होती है टर्मिनेशन Depth, ठीक है। तो जैसे आपको बोर होल की जो टर्मिनेशन Depth होगी वो तेरह मीटर के अराउंड हो जाएगी। अब देखो दोस्तों, आपको थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे, मैंने इतनी सारी बातें कह दी और इतना कुछ जो है कंफ्यूज कर दिया आपको, तो मैं अब इसको सिंपल करने के लिए एक सिंपल सी एक सारणी बना रहा हूँ, ठीक है। सारणी दिखा रहा हूँ, सारणी मतलब टेबल, एक टेबल दिखा रहा हूँ। उससे क्या होगा, आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके के स्ट्रक्चर में कितनी Depth ऑफ फाउंडेशन जो है, मतलब कितना, कितनी Depth ऑफ बोरिंग करनी चाहिए हमको, ठीक है, और कितनी नंबर ऑफ बोरिंग करनी चाहिए उसके बारे में भी मैं बताऊंगा, ठीक है। ये सब डिपेंड करता है किस टाइप का स्ट्रक्चर है, कैसा स्ट्रक्चर है, कितनी इंपॉर्टेंस है स्ट्रक्चर की। और ये जो Geotechnical Investigation का आपको एक वर्क ऑर्डर है दोस्तों, जो काम दिया गया था, ये स्कोप ऑफ वर्क है, ठीक है, जो काम किया जाना है भविष्य में, उसका एक अंदाजन, एक पूरा प्रॉपर जो है दोस्तों स्कोप ऑफ वर्क प्रिपेयर किया जाता है, जो कि उसका Geotechnical Investigation कंडक्ट किया जाता है स्पेशली फॉर डीपीआर वर्क। किसके लिए? तो मैं वापस से आपको बता देता हूँ, स्पेशली डीपीआर के लिए। तो अभी हम जो बात करेंगे यहाँ पे जियोटेक investigation जब किया जाता है तो जियोटेक investigation दो तरीके के केसेस में होता है। एक तो डीपीआर वर्क होता है, डीपीआर होता है, और दूसरा होता है डिटेल्ड डिजाइनिंग, ठीक है, डिटेल्ड डिज़ाइन। तो इसके लिए भी जो है Geotechnical Investigation किया जाता है। तो डीपीआर का जो काम होता है ना, उसको, उसमें क्या होता है, लिमिटेड नंबर ऑफ बोर करा करके ही हमको बस टाइप ऑफ फाउंडेशन रिकमेंड करनी होती है, किस टाइप की फाउंडेशन जो है, टाइप ऑफ फाउंडेशन जो है वहाँ पे प्लेस की जाएगी, ठीक है, ताकि डीपीआर से, डीपीआर का स्पेशली काम क्या होता है, डीपीआर का काम जो होता है, जो कंसल्टेंट कंपनियां करती हैं, वो ये होता है कि उनको बस इतना पता चल जाए कि कितनी Depth की फाउंडेशन देनी है, ताकि उनके पास में एक एस्टिमेटेड कॉस्ट आ जाए, जो कि उस पर्टिकुलर फाउंडेशन की कॉस्ट का पता चल जाए या पूरे टोटल सब कुछ स्ट्रक्चर की कॉस्ट का पता चल जाए, ताकि प्रोजेक्ट की कॉस्ट का पता चल जाएगा, ठीक है। तो प्रोजेक्ट की कॉस्ट निकालने के लिए वेरियस स्ट्रक्चर्स की कॉस्ट भी देखनी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ों की कॉस्ट देखनी पड़ेगी, तो उनमें से एक फाउंडेशन की कॉस्ट का भी पता होना चाहिए। फाउंडेशन की कॉस्ट तब पता चलेगी जब Depth ऑफ फाउंडेशन पता चलेगी। तो जब Depth ऑफ फाउंडेशन आपको पता चलेगी तभी तो जाकर के आप जो है ये प्रॉपरली ये डीपीआर में एक कॉस्ट कैलकुलेशन कर पाओगे ना। तो अब देखो दोस्तों, दूसरा केस होता है, ये पहला हो गया डीपीआर का, दूसरा होता है डिटेल्ड डिज़ाइन का। जब डिटेल्ड डिज़ाइन की जाती है ना, तो हर एक अबटमेंट, अबटमेंट और pier, abutment and pier location पे जो है investigation कराना मैंडेटरी होता है, ठीक है, डिटेल्ड डिज़ाइन के केस में, ठीक है। मान लो एक मेजर ब्रिज है, अभी मैं बताऊंगा आपको, तो मेजर ब्रिज में एक अबटमेंट वन है, एक अबटमेंट टू है, बाद बीच में पियर है, तो पियर पी वन है, पी टू है, पी थ्री है, ठीक है। तो अगर आप जो है डीपीआर का काम कर रहे हो तो मेजर ब्रिज के केस में जहाँ पे मोर देन सिक्सटी मीटर लेंथ है इस पूरे स्पान की, ठीक है, तो आप क्या है अबटमेंट ए वन और पी वन लोकेशन पे जो है जाकर के investigation करा लोगे। ये काम होता है डीपीआर में। लेकिन जब डिटेल्ड डिज़ाइन की बात आती है तो ये काम A one, P one, P two, P three और ए टू सभी लोकेशंस पे आपके लिए मैंडेटरी है कि आपको एक प्रॉपर Geotechnical Investigation कराना है हर एक पॉइंट पे, ठीक है। इस बात को बहुत ध्यान से समझ लो आप, नहीं तो कंफ्यूज होगे, ठीक है। ये जो मैंने बात कही है ये आपको कहीं पे भी आसानी से बताई नहीं जाएगी, न समझाई जाएगी। ये आप जब कई काफ़ी टाइम किसी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन में स्पेंड करोगे तो ही समझ में आती हैं जो मैं यहाँ पे बातें बता रहा हूँ। एक तो डीपीआर का प्रोसेस है, दूसरा है डिटेल डिज़ाइन का। तो अभी जो मैं आपको वर्क ऑर्डर दिखाने जा रहा हूँ वो डीपीआर के लिए बताने जा रहा हूँ। और डीपीआर में क्या होता है, लिमिटेड प्लेसेस पे जाकर के ही सिर्फ investigation किया जाता है, ताकि हमको एक ड्रिलिंग करा के देखें, बोरिंग करा के देखें, या बोर होल बोल दो, बोर होल किया जाए, ताकि हमको पता चल जाए कि नीचे किस तरीके का strata है। और उसके लिए हमको हर एक पॉइंट पे Geotechnical Investigation कराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ एक पॉइंट लोकेशन पे, एक ब्रिज में एक पॉइंट, ठीक है, उस पे करा लिया, सफिशिएंट होता है, ठीक है। लेकिन अगर डिटेल डिज़ाइन की बात हो रही है तो आपको हर एक पॉइंट पे जो है जियोटेक investigation कराना पड़ेगा, मेजर ब्रिज हो चाहे माइनर ब्रिज हो, ठीक है, और या फिर फ्लाईओवर हो, ठीक है, और, और भी अदर स्ट्रक्चर हैं उनमें भी सेम सिनेरियो बनेगा, ठीक है। अब देखो, अब मैं आपको जो है एक वर्क ऑर्डर दिखाता हूँ, उसको आप स्कोप ऑफ वर्क की तरह भी देख सकते हो, ठीक है, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ये एक Geotechnical Investigation का एक पूरा प्रॉपर जो है कितने नंबर ऑफ बोर होंगे, किस किस लोकेशन पे जाके बोर होंगे, किस depth तक बोर होल किया जाएगा, इसका पूरा रोड में प्रिपेयर किया गया है। इसमें क्या है, बताया गया है कि किस टाइप का ब्रिज है, पहले बताया गया है कि किस टाइप का ब्रिज है, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आ गया कि भैया ब्रिज की टाइप क्या है, तो फिर आपको सारा खेल समझ में आने लग जाएगा। पहले तो क्या है, मेजर ब्रिज है, ऐसे कैटेगराइज किया जाता है एक पूरे बड़े, मान लो ये मानने की भी ज़रूरत नहीं है, ये तो बिल्कुल एग्जैक्ट एग्जाम्पल है। तो चूंकि ये एग्जैक्ट एग्जाम्पल है तो मैं इसलिए यहाँ पे क्या है कि इसकी लेंथ होगी करीब लेट सपोज सौ किलोमीटर की है अभी, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, मेंशन नहीं है, तो मैं बता देता हूँ कि भाई यहाँ की सौ किलोमीटर का रोड है अगर, ठीक है, सौ किलोमीटर का भी नहीं है, ए वन ज़्यादा का होगा, सेवेंटी थ्री ठीक है, यहाँ पे ये 88 किलोमीटर का रोड है, ठीक है। अगर ये 88 किलोमीटर का रोड है, ठीक है, तो अब आपको इस 88 किलोमीटर के रोड में कितने सारे मेजर ब्रिज आ रहे हैं, ठीक है। एक तो मेजर ब्रिज आ रहा है आपके सामने दिख रहा है, दूसरा माइनर ब्रिज आ रहे हैं, इतने सारे माइनर ब्रिज होंगे, ठीक है, और अलग-अलग जगह लोकेशंस पे फिर आर ओ बीज़ भी होंगे। आर ओ बीज़ जहाँ से रेल पास हो रही होगी उस जगह को आर ओ बी कहा जाएगा, उस जगह जो स्ट्रक्चर बनेगा, ब्रिज स्ट्रक्चर बनेगा, उसको आर ओ बी बोलते हैं, ठीक है। और इसके अलावा फ्लाईओवर होगा, ठीक है, फ्लाईओवर के अलावा व्हीकल अंडरपास होगा, ठीक है, व्हीकल अंडरपास के अलावा देखोगे तो एस वी यू पी होंगे। तो कितने सारे 88 किलोमीटर के स्ट्रेच में जो 88 किलोमीटर का रोड बनाया जा रहा है उसमें कितने सारे स्ट्रक्चर हो गए, ये सोचने वाली बात है। आपको दिमाग में एक पिक्चर होनी चाहिए। तो ये जितने स्ट्रक्चर हैं उतने ही स्ट्रक्चर पे आपको Geotechnical Investigation करना होगा, ठीक है, ये मैंडेटरी है। जब Geotechnical Investigation करोगे तब जाके आपको पता चलेगा कि किस टाइप की फाउंडेशन आपको देनी है और किस कितनी Depth पे देनी है, क्या करना है, ठीक है, तब बता पाओगे, तब सब सजेस्ट कर पाओगे कि आपको शैलो फाउंडेशन देनी है या पाइल फाउंडेशन देनी है। अब ये कैसे डिसीजन होता है कि शैलो देनी है कि पाइल देनी है, ये सब चीज़ें क्या है कि धीरे धीरे आप इस सीरीज़ से जुड़े रहोगे, आप हमारी पुरानी सारी वीडियोस देख लोगे तो आपको बहुत सारे कंसेप्ट हैं जो छुपे हुए कंसेप्ट्स हैं वो सारे खुल के बाहर आने लगेंगे, ठीक है। इसमें मैंने कई सारी वीडियोस में जो है इनके बारे में भी डिटेल में चर्चा की हुई है। और जब मैंने Geotechnical engineers की ये वीडियो बनाई थी कि Geotechnical engineers एक तो क्या-क्या काम करते हैं और उनका जो है क्या-क्या, इसके अलावा Geotechnical Investigation का पूरा रोड मैप क्या होता है, तो आपको समझ में आएगा। जब आप देखोगे इन पुरानी सभी वीडियोस को तो आपको समझ में आएगा कि Geotechnical Investigation में कितने तरह के काम होते हैं, क्या-क्या होते हैं, तो आप जो है और बेटर से इस चीज़ को समझ पाओगे जो मैं ये बता रहा हूँ यहाँ पे Geotechnical Investigation के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इतने सारे स्ट्रक्चर दे रखे हैं। अभी एस वी यू पी के बाद में लाइट व्हीकल अंडरपास भी है। तो जब, अ, इतने सारे पहले स्ट्रक्चर होते हैं, ये डिसाइड होता है कि इस पूरे 88 किलोमीटर जो 88 किलोमीटर का रोड है उस पे इतने सारे स्ट्रक्चर बनाए जाएंगे, तो फिर इनका उन ये जिस लोकेशन पे बनाए जाएंगे उस, उस लोकेशन पे जा कर के बोर होल कंडक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, बोर होल बोरिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये बोरिंग कितनी Depth तक करेगी अब उसके बारे में चर्चा करते हैं, और कितने नंबर ऑफ बोर करने हैं उसकी भी बात करते हैं। देखो मेजर ब्रिज है, ठीक है, तो मेजर ब्रिज की लोकेशन पे क्या है, जब लेंथ जो होती है स्पान, ठीक है, स्पान की लेंथ है, प्रपोज्ड स्पान अरेंजमेंट जब दे रखा है यहाँ पे, तो ये बताया गया है कि भाई प्रपोज्ड स्पान अरेंजमेंट, तो ये स्पान अरेंजमेंट बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। स्पान अरेंजमेंट आपको समझ में आना चाहिए कि स्पान अरेंजमेंट आखिर क्या होता है। देखो स्पान अरेंजमेंट कुछ नहीं, बहुत सिंपल सी चीज़ है एक। चलो फिर से हम वहीं पे चलते हैं अपने ब्लैंक पेज पे, ठीक है, यहाँ पे मैं बताता हूँ। देखो एक ये इतना बड़ा ब्रिज है, तो इस ब्रिज में जो है एक तो हो गया ये अबटमेंट, एक होता है फिर ये पियर, पियर होता है, ठीक है, पियर लोकेशंस होती हैं। तो इसको बोल रहा है अगर अबटमेंट वन है या अबटमेंट टू बोल रहा है, ये आखिरी सिरा होता है ब्रिज का, और ये होता है pier one, pier two, pier three, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, ये जो होता है स्पान होता है, ठीक है। ये अगर स्पान की लेंथ तीस मीटर है, लेट सपोज तीस मीटर है, तो ये कितने हो गए स्पान, ये चार स्पान हो गए, कितने हो गए, तो फोर क्रॉस थर्टी बोलेंगे इसको, अगर सबकी लेंथ जो है थर्टी थर्टी मीटर है, ठीक है, थर्टी थर्टी मीटर है तो फोर क्रॉस थर्टी बोलेंगे। ये इसका एक ब्रिज का स्पान अरेंजमेंट होता है, इसको बोलते हैं स्पान अरेंजमेंट, ठीक है, अरेंजमेंट बोलते हैं, ठीक है। अब आप ये बात समझ गए होंगे कि स्पान अरेंजमेंट क्या है। तो फोर क्रॉस थर्टी, ठीक है, तो आप कह सकते हो इसका मतलब है एक सौ बीस मीटर। तो इस ब्रिज की जो लेंथ है वो एक सौ बीस मीटर है। एक सौ बीस मीटर की लेंथ का अगर कोई ब्रिज होगा तो ऑब्वियस सी बात है आप समझ जाओगे कि ये तो मेजर ब्रिज है, ठीक है। तो आप समझ जाओगे कि नहीं समझ पाओगे कि ये मेजर ब्रिज है कि माइनर ब्रिज है। तो मेजर ब्रिज की जो होता है मोर देन सिक्सटी मीटर लेंथ वाले होते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये एक अबेटमेंट है और ये क्या है, ये पियर लोकेशन है, ठीक है। एक तो investigation किया गया आएगा मेजर ब्रिज के केस में अबटमेंट लोकेशन पे, और एक किया जाएगा investigation पियर लोकेशन पे, ये वन वन, ठीक है। एक अबटमेंट पे होगा और एक पियर पे होगा। कितनी मीटर Depth तक जाओगे अगर सोइल मिलती है तो चालीस मीटर Depth तक जाना है, ठीक है। Investigation कितनी मीटर Depth तक होगा, चालीस मीटर Depth तक होगा, ठीक है। और अगर पियर लोकेशन की बात करें तो वहाँ पे भी जो है चालीस मीटर Depth तक जाना है, लेकिन किसके केस में, जब जब मेजर ब्रिज की लोकेशन मिलेगी। तो इससे बेस्ट एग्जांपल और कोई नहीं हो सकता। ये जो स्कोप ऑफ वर्क है ये आपके लिए एक अच्छा रेफरेंस भी हो सकता है कि आप इसको फॉलो कर सकते हो कि भाई चालीस मीटर Depth तक आपको बोर होल investigation करवाना है, ठीक है।
तो दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे कि आपको जो है जब भी मेजर ब्रिज की बात आएगी, जब भी मोर देन 60 मीटर लेंथ का जब ब्रिज होगा, मतलब मेजर ब्रिज होगा, तो आपको एक अबटमेंट और एक पियर लोकेशन पे investigation कराना है। फिर दूसरी बात समझ आ ही जाएगी कि 40 मीटर Depth तक जाकर के कराना है आपको investigation. तो ऐसा क्यों है 40 मीटर Depth तक का कारण क्या है दोस्तों? देखो आम तौर पे जो है जो पाइल फाउंडेशन की रिकमेंडेशन होती है वो मेजर ब्रिज लोकेशंस पे ही दी जाती है। तो जब मेजर ब्रिज लोकेशन पे आप पाइल फाउंडेशन के रिकमेंडेशन दोगे तो उस वक्त पे आपको ये पता होना चाहिए कि भाई strata किस प्रकार का है। तो क्या है कि वो फाउंडेशन की आम तौर पे लेंथ 30 मीटर होती है, 25 से 30 मीटर की रेंज में वेरी करती है, वेरी करती है ये। तो आपके लिए सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप एक थंब रूल, थंब रूल बना लें कि 30 मल्टीप्लाइड बाय अगर 1.5 टाइम्स करो आप इसका जो कि लेंथ है, ठीक है, 1.5 times of length of pile, ये लेंथ ऑफ पाइल है 30 मीटर और 1.5 अगर ये है तो ये कितना बन के आता है, ये 45 मीटर निकल के आता है। तो आपको न तो बहुत ज़्यादा Depth तक बोरिंग करानी है कि 1.5 times of length of pile कराएं आप, और ज़रूरी नहीं है ना क्योंकि कि 30 मीटर की ही पाइल हो, ठीक है, पाइल हो सकता है 25 मीटर की ही निकले या 20 मीटर की ही निकले, ठीक है। और आपको जो है, आपको जो डिजायर्ड और रिक्वायर्ड कैपेसिटी है जो आपके लिए ज़रूरी है, आपके स्ट्रक्चर को जो है बियरिंग कैपेसिटी में फेल ना हो वो, तो उसके लिए जो है 20 मीटर पे भी कैपेसिटी मिल सकती है, 25 पे भी मिल सकती है, 30 पे भी मिल सकती है, ठीक है। तो ये सब डिपेंड करता है कैलकुलेशंस के ऊपर। कैलकुलेशंस की मैं अभी इस वीडियो में तो बात नहीं कर रहा हूँ, पहले मैं आईआरसी कोड्स ऑलरेडी बता चुका हूँ, और जो लोग मेरी शॉर्ट वीडियोस देख रहे होंगे इस चैनल पे या जाकर के देखोगे तो मैंने इतने सारे आईआरसी कोड्स का रेफरेंस दिया हुआ है जिससे आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। ये मैं उम्मीद करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमने 40 मीटर क्यों ले रखा है, ठीक है। तो 40 मीटर की जो है Depth तक अगर सॉइल आ रही है तो आपको 40 मीटर पे जाकर के टेस्ट को स्टॉप कर देना है, ठीक है। बोरिंग करना बंद कर देना है, एसपीटी करना बंद कर देना है, ठीक है। और दोस्तों इसके अलावा ये भी बताया गया है यहाँ पे कि भाई अगर मॉडरेटली वीक टाइप की रॉक है तो फिर क्या करोगे आप, मॉडरेटली वीक या मॉडरेटली स्ट्रॉन्ग अगर रॉक आती है तो कितनी Depth तक जाकर के आपको आ, investigation करना है। अगर रॉक एनकाउंटर हो जाती है, लेट सपोज 10 मीटर की Depth तक आप गए, उसके बाद में रॉक एनकाउंटर हुई और रॉक जो है वीक रॉक निकल के आती है आपके सामने, फ्रैक्चर्ड टाइप की रॉक आती है, तो आप क्या देखोगे, आप जो है आप देखोगे कि मॉडरेटली अगर वीक रॉक है तो आप 6 मीटर तक और जाओगे, 6 मीटर के बाद में स्टॉप कर दोगे यहाँ पे बोरिंग करना, ठीक है। तो आपका काम जो है सिर्फ 16 मीटर Depth में ही हो जाएगा। आपको पूरा हमेशा ऐसा नहीं है मैंडेटरी कि 40 मीटर Depth तक ही जाना है। अगर रॉक आ गई है 10 मीटर की Depth पे, कहाँ से, ग्राउंड लेवल से दोस्तों, ग्राउंड लेवल से 10 मीटर नीचे रॉक आ गई है, और रॉक आने पे फिर उसके बाद में 6 मीटर और जाना है ताकि आप वहाँ का जो strata है उसका प्रॉपर सैम्पलिंग कर सकें, उसको कलेक्ट कर सकें। और अगर ये वीक टाइप की रॉक है तो 6 मीटर तक जाना है, और अगर हार्ड टाइप की रॉक है तो 3 मीटर Depth तक जाना है, ठीक है, 3 मीटर Depth तक जाना है। और अगर combination of both type of rock आ रहा है, कभी हार्ड है कभी वीक है, तो इस तरीके का कॉम्बिनेशन है तो 6 मीटर पे जाके आपको स्टॉप कर देना है टेस्ट को, ठीक है। तो ये बात आपको मेरे हिसाब से समझ में आ गई होगी, ठीक है। 6 मीटर की Depth पे जाके आपको पूरा इसको स्टॉप कर देना है बोर होल को, ठीक है। अब दोस्तों सेकंड केस है ये पियर का। पियर लोकेशन पे भी जो है आप एक और बोर होल करके जो है बोर होल टेस्ट कंडक्ट करोगे और बोरिंग करोगे, तो रोटरी ड्रिलिंग बोरिंग का यूज़ किया जाता है ज़्यादातर। तो रोटरी ड्रिलिंग का प्रोसेस जो है उसको फॉलो करें और उसके बाद में 40 मीटर की Depth तक जाएं अगर सोइल मिल रही है, और अगर रॉक मिल रही है तो जहां से रॉक मिलना स्टार्ट होती है उसके बाद 6 मीटर तक मैक्स टू मैक्स जाएं, उसके बाद जाने की ज़रूरत नहीं है। और जब जियोटेक investigation होता है तो प्रॉपर Depth तक जो है बोरिंग की जानी चाहिए, ठीक है, और प्रॉपर सैम्पलिंग होनी चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए। प्रॉपर सैम्पलिंग जो होती है, एक कोर बॉक्स होता है ऐसा बड़ा सा, ठीक है, उस कोर बॉक्स में जो है खांचे बने होते हैं, ठीक है, उस खांचे में जो है रॉक के सैंपल्स को रखा जाता है ऐसे ऐसे, ठीक है। और अगर आपको जो है हर 1.5 मीटर पे एसपीटी सैंपल कलेक्ट होगा तो उसको भी पैकेट में डाल के इस तरह से रख दिया जाता है। तो इस तरह से जो है दोस्तों एक पूरी तरह से जो है प्रॉपर एक स्टैंडर्ड है इसके लिए भी, ठीक है। इसके लिए भी एक आईएएस स्टैंडर्ड है, मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन कोर बॉक्स के लिए, कोर बॉक्स के थ्रू जो होता है आप प्रॉपर सैम्पलिंग करें, ठीक है। इसको पैराफिन वैक्स की जो भी है पॉलीथीन होती है, पैराफिन वैक्स बोलते हैं उसको, पैराफिन वैक्स, ठीक है, वैक्स समथिंग लाइक that, ठीक है, उसका यूज़ किया जाता है सैंपल के कलेक्शन के लिए, ताकि उसका जो नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट है वो लूज़ ना हो, ठीक है। तो इस तरह से कई चीज़ों का ध्यान रखा जाता है जब एक पूरा प्रॉपर एक अच्छा Geotechnical Investigation होता है। अब देखिए दोस्तों, इसके बाद में क्या होता है, इसके बाद में अब बात हो रही है मेजर ब्रिज तो हो गया, अब हम माइनर ब्रिज की बात करते हैं। तो माइनर ब्रिज में ये डिपेंड करता है कि कितना स्पान अरेंजमेंट है। अगर माइनर ब्रिज है और सिर्फ 10 मीटर लेंथ का है तो देखो 10 मीटर के लिए तो आप बहुत ज़्यादा Depth तक जाओ उसका कोई मतलब नहीं बनता है। तो 15 मीटर पे जाकर के टेस्ट को आप स्टॉप कर सकते हो। कितना, 15 मीटर Depth पे जाकर के आप टेस्ट को स्टॉप कर दो। कम से कम दोस्तों जो स्टैंडर्ड है हम, हम पर्सनली जो फॉलो करते हैं उसमें 15 मीटर Depth तक तो आपको कम से कम जाना ही जाना है, भले किसी भी टाइप का स्ट्रक्चर हो, ठीक है। 15 मीटर से कम की Depth का बोर नहीं करवाया जाता है, कम से कम 15 मीटर Depth का ज़रूर करवाएं, ठीक है। अगर 20 मीटर का स्पान अरेंजमेंट है, ठीक है, वन क्रॉस ट्वेंटी है जैसा कि आपको दिख रहा है, तो फिर दोस्तों उस केस में आपको 30 मीटर तक जाना है, ठीक है। तो 15 यहाँ पे 30 हो गया, ठीक है, 30 मीटर तक जाना है। अगर रॉक मिल रही है तो 6 मीटर Depth तक और जाएं, ठीक है, नहीं 30 मीटर तक, 30 मीटर तक ही आपको स्टॉप कर देना है टेस्ट को अगर सोइल सोइल आती है। और अगर मान लो 24 मीटर पे जाके रॉक आना शुरू होती है तो 24 प्लस 6, ठीक है, तो रॉक आना शुरू होती है 24 से, तो 24 प्लस 6 मतलब 30 मीटर तक जाना है आपको। अगर मान लो 10 मीटर के बाद ही रॉक आना लगी तो 10 प्लस 6 मतलब 16 मीटर Depth तक ही आपको, ठीक है, जियोटेक इन्वेस्टिगेशन करना है, ठीक है। अगर हार्ड रॉक आती है और वहाँ पे जो Geotechnical engineer होगा उसको लगता है कि ये हार्ड रॉक है, तो उस केस में जो है 3 मीटर से ज़्यादा Depth, Depth पे नहीं जाना है, ठीक है। 3 मीटर के बाद में स्टॉप कराया जा सकता है उस पूरे टेस्ट को, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे एमएनबी की और भी कई सारे एमएनबी शो किए गए हैं आपके सामने, आप देख सकते हो। तो अलग-अलग एम एन बीज में बताया गया है कि भाई 10 मीटर का जैसे वन क्रॉस टेन का स्पान अरेंजमेंट है तो 15 मीटर Depth तक ही गए, ठीक है, कई जगहों पे 30 मीटर तक गए, ठीक है। यहाँ पे जब वन क्रॉस फिफ्टी का स्पान अरेंजमेंट है, ये बड़ा स्पेशल केस था, वन क्रॉस फिफ्टी का अगर मान लो स्पान अरेंजमेंट है तो फिर उस केस में क्या करोगे, तो उस केस में एक ही लोकेशन पे, सिर्फ अबटमेंट की लोकेशन पे ही करा रहे हो आप, और 40 मीटर Depth का जो है बोर कराओगे, 40 मीटर Depth का बोर कराओगे आप, और उसके बाद में आप स्टॉप कर दोगे टेस्ट को, ठीक है। 40 मीटर Depth का भी बोर तब जब सिर्फ सोइल का केस हो, सोइल ही सोइल आ रही है नीचे ज़मीन में, ठीक है। अगर मान लो 20 मीटर के बाद में रॉक आना शुरू हो जाएगी तो 20 प्लस 6 मतलब 26 मीटर पे जाके स्टॉप कर दो टेस्ट को, ठीक है। और रॉक कैसी है, ये ये 6 मीटर की रॉक जो आ रही है ये बड़ी वेदर्ड और वीक किस्म की रॉक आ रही है, उस केस में जो है 26 मीटर पे आपको स्टॉप कर देना। और नहीं तो क्या होगा दोस्तों, नहीं तो जो है आप दोस्तों अगर हार्ड रॉक आती है 20 मीटर के बाद ही, तो 20 प्लस 3 मतलब 23 मीटर पे जाकर के आपको टेस्ट को स्टॉप कर देना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है मैं ये कहना चाहता हूँ कि वीक रॉक कौन सी होती है और हार्ड रॉक कौन सी होती है, ये अब आपका काम है, ठीक है। आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि किस तरीके की रॉक को जो है आप वीक रॉक कंसिडर करोगे और कौन-कौन से क्राइटेरिया के बेसिस पे ये बताओगे कि भाई ये वीक रॉक है, और कौन-कौन से क्राइटेरिया के बेसिस पे ये बताओगे कि ये एक हार्ड रॉक है, ठीक है। तो ये जो है ये आपका टास्क है, ठीक है। तो दोस्तों इसके अलावा जब आप आर ओ बीज़ की बात करोगे तो आर ओ बी जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है, क्योंकि रेलवे का मामला होता है, रेलवे डिपार्टमेंट जो है इससे डील करता है, ठीक है। तो रेलवे डिपार्टमेंट कभी भी ये नहीं चाहता कि कहीं भी किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज़ हो, ठीक है। तो वो क्या है, ऐसी लोकेशंस पे जो है आपको ये मैंडेटरी है कि जो है दो पॉइंट पे जो है आप जो है दो अबटमेंट, दो बोर करोगे अबटमेंट लोकेशन की साइड में और दो बोर करोगे पियर लोकेशन की साइड में। या तो ये है, नहीं तो कम से कम दोस्तों ये तो रहता ही है कि एक अबटमेंट लोकेशन की साइड में करोगे और एक पियर लोकेशन पे जो है आप बोरिंग करके देखोगे, ठीक है, बोर करके देखोगे ताकि ये क्लियर हो जाए कि कितनी Depth पे जो है हमको जो है फाउंडेशन देनी है, क्योंकि फाउंडेशन रिकमेंडेशन देने में ये जो सॉइल का सैंपल कलेक्ट होगा उससे जो लेबोरेटरी टेस्ट का डाटा आएगा उस डाटा का बहुत इम्पोर्टेंट योगदान होता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को बड़ा ध्यान से समझिए, है ना। अब देखो नेक्स्ट है फ्लाईओवर। फ्लाईओवर के केस में जो है दोस्तों सिर्फ आप अबटमेंट लोकेशन पे एक पॉइंट पे जो है बोरिंग करा सकते हो और 40 मीटर पे जाके टेस्ट को स्टॉप कर सकते हो। जैसे टू क्रॉस थर्टी, ये टू क्रॉस थर्टी जो है फ्लाईओवर है, ठीक है। ये फ्लाईओवर का स्पान अरेंजमेंट है, मतलब इस तरीके का टू क्रॉस थर्टी का मतलब ये हो गया, ये thirty metre cross thirty metre, ठीक है। इस तरीके का जो है फ्लाईओवर है। इसके बाद में ये आगे जा रहा होगा रोड अपनी जगह पे, बट फ्लाईओवर इतना ही बना हुआ है, ठीक है। तो उस केस में क्या है कि आपको जो है कम से कम 40 मीटर Depth तक का तो बोरहोल कराना होगा। और उसमें भी ये ध्यान रखना है कि अगर वीकर टाइप ऑफ रॉक आ जाती है बीच में तो छः मीटर के बाद में स्टॉप कर देना है टेस्ट को, और अगर हार्ड रॉक आ रही है तो तीन मीटर के बाद में स्टॉप कर दो। अगर मान लो आपने ग्राउंड लेवल से करना शुरू किया और वहीं से जो है हार्ड रॉक आना शुरू होगी तो तीन मीटर के बाद में आप टेस्ट को स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। और अगर मान लो ग्राउंड लेवल से ही काम करना शुरू किया और तीन मीटर तक तो सॉइल आई और उसके बाद में जो है छः मीटर तक वीक रॉक आई, तो छः मीटर तीन प्लस छः मतलब नौ मीटर पे जाकर के आपको टेस्ट को रोक देना है, ठीक है। तो ये मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको ये प्रोसेस समझ में आ जाए कि कितनी Depth तक बोर किया जाता है या करना चाहिए, और जो है कितना जो है कितनी Number of Borehole करने चाहिए। इसी तरह से व्हीकल अंडरपास क्या होता है, अब ये क्या है हल्के टाइप के जो है स्ट्रक्चर होते हैं व्हीकल अंडरपास, इनमें जो है उतनी समस्या नहीं रहती है दोस्तों, इनका स्पान अरेंजमेंट भी छोटा होता है, जैसे कि आप देख सकते हो two cross ten, two cross ten, two cross ten, two cross ten, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी मीटर के हैं, पंद्रह मीटर Depth तक भी चल जाओगे अगर आप सॉइल का स्ट्रेटा का जो है आप पूरा प्रॉपर जियोटेक investigation करोगे पंद्रह मीटर Depth तक का, तो भी सफिशिएंट होगा। इसके बाद में स्मॉल व्हीकल अंडरपास होते हैं दोस्तों, उस स्मॉल व्हीकल अंडरपास में भी आप पंद्रह मीटर तक ही जियोटेक investigation कराएं और आप उसके बाद में स्टॉप कर सकते हो। और अगर मॉडरेटली टाइप की वीक रॉक हो तो फिर आप छः मीटर के बाद स्टॉप कर दो। और अगर मान लो जहाँ पे भी जिस भी Depth पे जिस भी लेवल पे जाकर के हार्ड रॉक आती है तो तीन मीटर के बाद में टेस्ट को स्टॉप कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद में एस वी यू के बाद में एल वी यू पी की बात आएगी, तो ये जो है आपको समझ में आ जाएगा कि पंद्रह मीटर Depth पे तक जाना है आपको Geotechnical Investigation कराने के लिए, ठीक है। अब दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको मोटा-मोटी तौर पे काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा कि किस तरह से Geotechnical Investigation का एक स्कोप ऑफ वर्क प्रिपेयर किया जाता है। ये एक स्कोप है, ये जो वर्क होने वाला था आगरा ग्वालियर रोड पे, उसका ये एक स्कोप है कि इट, कि हम इतने नंबर ऑफ ब्रिजेस लोकेशन पे जाकर के इतना Geotechnical Investigation कराने वाले हैं। तो ये एक वर्क ऑर्डर था जिसको हमने प्रिपेयर किया। तो वर्क ऑर्डर जो कि हमने प्रिपेयर इसलिए किया ताकि हम किसी एजेंसी को काम दे सकें, ठीक है, वर्क करने के लिए कि भाई हमको इतने पॉइंट्स पे इतनी इन इन लोकेशन पे जाकर के आपको जो है Geotechnical Investigation कराना है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो से वैसे तो आपको काफ़ी कुछ समझ में आ जाना चाहिए। अगर कोई डाउट होगा तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं कोशिश करूँगा आपके कमेंट्स का जवाब देने की। इसके अलावा दोस्तों जितनी भी Geotechnical Investigation पे और इसके अलावा दोस्तों मैंने सिविल इंजीनियरिंग के ऊपर भी बहुत सारी अच्छी वीडियोस बनाई हैं, उनको जाकर के देख लीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा जो शायद कोई और ना तो शेयर कर रहा है ना उसका शेयर करने की आमतौर पे लोगों का इंटेंशन है, ठीक है। क्योंकि हर चीज़ जो है कोर्सेज के फॉर्म में या फिर आपको जो है बहुत कॉस्टली वे में जो है पैसा खर्च करके मिल रही है। यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बताया जा रहा है जो कि बहुत वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को अभी एंड करता हूँ। वीडियो के साथ अगर आप एंड तक बने रहे तो उसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।